Welcome back to another video. तो इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि आप कितने नंबर पर पास हो सकते हो मतलब और कितने नंबर पर फेल। मतलब मेनली पर्पज़ जो इस वीडियो का है वो ये है कि कुछ कुछ बंदे मतलब दो विषय में फेल हैं, मतलब दो दो चार चार नंबर से ही रह गए हैं। तो ऐसे में वो पूछ रहे हैं कि किस में ग्रेस मिल सकता है और किसमें मतलब क्या, मतलब ये डाउट क्लियर करने के लिए इस वीडियो बनाने का मतलब है। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना और हाँ बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो शुरू। माना कि मैं आपको एक एग्जाम्पल लेके बताता हूँ। माना कि आपके पास तीन सब्जेक्ट हैं, ठीक है, ऑलरेडी वतन बी कॉम में ग्रुप होते हैं उसी के अकॉर्डिंग, और बी ए में भी और बी एस सी में भी। माना कि बी एस सी का मैंने लेके बता दिया, मतलब तीन सब्जेक्ट है आपके पास। मैंने आपको ये पहले भी डाउट क्लियर किया था कि अगर आप एक में फेल हो किसी कारण से तो आपकी बैक भरी जाएगी और आपको नेक्स्ट ईयर में एडमिशन मिल जाएगा। बट अगर आप दो में फेल हो तो आपको फिर से पेपर देने होंगे, आप कम्प्लीटली फेल हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात करता हूँ, अगर आप एक विषय में फेल हो और दो विषय में दो दो नंबर से, पहले तो मैं आपको ग्रेस का बता दूँ, लगभग चार नंबर का ग्रेस मिल जाता है, ठीक है। अगर कोई बंदा पचास नंबर पे पास है, ठीक है, और उसके छियालीस आए हैं तो छियालीस आए हैं तो चार नंबर का उसको ग्रेस मिल जाएगा। बट चार नंबर का ग्रेस एक सब्जेक्ट में ही मिलता है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करनी चाहूँ, जैसे कि आपको पचास पचास नंबर के दो पेपर थे, एक में आप पास और पास हो और दो में फेल हो, और उनमें से आपके एक में से छियालीस आए हैं और एक में से ऐसे ही सैंतालीस आ गए, चलो, तो उसमें एक में तो ग्रेस मिल जाएगा और एक की आपको बैक भरनी पड़ेगी। अगर मतलब ऐसे चार नंबर के लगभग ग्रेस मिलता है, अगर दोनों में है मतलब ग्रेस दे के आपकी बैक भरी जाती है तो आपको वो ग्रेस दे देते हैं, अदरवाइज़ आपको ग्रेस नहीं मिलता। मेरा कहने का मतलब यह है, जो क्राइटेरिया है पास होने का, अगर एक सब्जेक्ट में ग्रेस दे के वो क्राइटेरिया पूरा हो जाता है तो दूसरे में चाहे कम नंबर भी हो उसकी आप बैक भर सकते हो, ऐसा यूनिवर्सिटी का रूल है। बट अगर दोनों में ही ग्रेस दे के भी आप बैक भरने लायक भी नहीं हो तो ग्रेस नहीं मिलता, तो ऐसे में आपको कम्प्लीटली फेल ही होते हैं। यानी कि एक नंबर मतलब एक सब्जेक्ट में आपको पास होना है और दूसरे में कोई दूसरे में जो उसमें आप फेल हो, अगर उसमें से ग्रेस दे के आप दूसरे में भी पास होते हो, पचास नंबर एक में पूरे हो जाते हैं ग्रेस दे के, अगर किसी में छियालीस आए हैं और एक में चाहे फिर तीस भी हो उसकी आप बैक भर सकते हो। तो आशा करता हूँ आप ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ गए हो, यानी ग्रेस एक में मिल सकता है सिर्फ एक सब्जेक्ट में अगर उसमें आप पास हो जाते हो। अगर एक में सब्जेक्ट में ग्रेस मिल के आप दो में पास हो जाते हो, मतलब एक में ऑलरेडी और एक में ग्रेस मिल के हो गए और एक फिर बैक भर ली तो आप पास हो। अदरवाइज़ तो वैसे भी ग्रेस मिल जाता है अगर एक में चांस हो, अगर दो में आप पास हो और तीसरे में तो आपको ग्रेस मिल के भी पास हो जाते हैं, या फिर आप बैक भर लो, बस यही सिचुएशन है।